Good evening friends, welcome to another session of share academy. एक बहुत मज़ेदार सेशन और ख़ास करके उन लोगों के लिए जिनको इस समय की मार्केट समझ नहीं आ रही है। अगर हम गलत नहीं है तो हम में से ज़्यादातर लोग इस समय अपने पोर्टफोलियोज़ को लेकर परेशान होंगे। कमेंट बॉक्स में हाँ या ना में जवाब दीजिएगा। बहुतों के पोर्टफोलियोज़ ब्लीड कर रहे हैं। अगर आपके पास स्टॉक हैं और नहीं गिर रहे हैं तो फिर चल नहीं रहे हैं। ये ज़्यादातर लोगों का हाल है और ऐसा इस वजह से because market के अंदर कोई एक पर्टिकुलर सेक्टर मूव नहीं कर रहा है। अगर आपने इस चीज़ पर ध्यान दिया हो तो आपको ये पता चलेगा कि मार्केट के अंदर किसी एक पर्टिकुलर सेक्टर के अंदर मूवमेंट नहीं हो रहा है। किसी दिन कोई पर्टिकुलर स्टॉक चल रहा है, किसी दिन कोई पर्टिकुलर स्टॉक चल रहा है। कई बार कुछ ऐसे स्टॉक्स रन कर रहे हैं जिनका जिक्र ज़्यादातर इन्वेस्टर कम्युनिटी के बीच में होता ही नहीं है। ये छोटे ऐसे स्टॉक्स हैं जिनको बहुत ज़्यादा लोग जानते ही नहीं हैं और यही वजह है कि समहाउ मार्केट या फिर nifty ऊपर की तरफ जा रहा है पर पोर्टफोलियोज या तो ब्लीड हो रहे हैं या स्टेबल हो रहे हैं। ऐसे समय में एक बड़ी अच्छी स्टडी हमारे हाथ लगी है, शायद आप में से बहुत सारे लोग इससे खुद को कोरिलेट कर पाएँ और उन्हें उस सेशन को देखने में मज़ा आएगा। ज़रा सोचिए, अगर कोई आपसे ये कहे कि पचास हज़ार की एक PAID Strategy है और यहाँ पर आपको श्योर शॉट प्रॉफिट मिलेगा, तो हम में से ज़्यादातर लोगों को लगेगा कि ये स्ट्रेटजी खरीद लेना एक फ़ायदे का सौदा है, है ना? इसी से रिलेटेड एक छोटी सी स्टडी है जो आज के इस सेशन में हम लोग आपके साथ में शेयर करेंगे। रिलैक्स बैठिएगा और इसे ध्यान से सुनिएगा। इकोनॉमिक टाइम्स जो चैनल है या फिर जो न्यूज़पेपर है, इसका एक तो फ्री वर्जन है जो आपको हमेशा मिल जाएगा, पर इसकी एक प्राइम मेंबरशिप है, ईटी प्राइम। इसके आर्टिकल्स अगर आप पढ़ने की कोशिश करेंगे तो अगर आपके पास में इसका प्राइम मेंबरशिप नहीं है तो ये आर्टिकल्स आपको विजिबल नहीं होंगे। इनकी कुछ लाइनें विजिबल होंगी पर पूरा आर्टिकल विजिबल नहीं होगा। जब ईटी प्राइम का ये पर्टिकुलर पार्ट हमने खोला तो ईटी प्राइम का एक आर्टिकल था, ये हमारे सामने आया। ये था कि stock picks of the week, four stocks with consistent score improvement and upside potential of up to forty one percent. तो हमको लगा कि यार प्राइम आर्टिकल है और ये चार स्टॉक्स के बारे में बात कर रहा है जिसके अंदर पोटेंशियल 41% है अपसाइड का, तो लगा कि कुछ ना कुछ बढ़िया होगा। चलो एक बार इसको स्टडी करते हैं और देखते हैं कि क्या है इस आर्टिकल के अंदर। ओके, सो आपको मोटा मोटी हम बताते हैं, इन्होंने चार स्टॉक्स आइडेंटिफाई किए हैं। ये चार स्टॉक्स कौन कौन से हैं? अनुपम रसायन, एजिस लॉजिस्टिक, सीलो वर्ल्ड, बालाजी अमाइंस। ठीक है, और इनका कहना है कि जो इनका पोटेंशियल अपसाइड है वो 48%, 42%, 21% और 17% के करीब है। ठीक है, आगे आने वाले टाइम में अप्रॉक्सीमेटली 12 मंथ्स के अंदर। पर इंपॉर्टेंट चीज़ ये नहीं है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो तरीका जिस तरीके का इस्तेमाल करके इन्होंने ये चार स्टॉक्स आइडेंटिफाई किए थे। ठीक है, थोड़ी थोड़ी इंफॉर्मेशन इन स्टॉक्स के बारे में है, ये हम लोग सबसे लास्ट में लेंगे। हम आते हैं इस आर्टिकल के निचले हिस्से में, और जो कि है how these scores are calculated by S R plus. ये एक पर्टिकुलर एजेंसी है जो कि इस तरह के स्टॉक्स आइडेंटिफाई करती है। तो क्या होता है कि जब आप मार्केट के अंदर हैं तब आपको लोगों की जो स्ट्रेटजीज हैं या उनका जो स्टडी का तरीका है इसको भी आइडेंटिफाई करते रहना चाहिए। तो इनका जो एक तरीका है जिसमें ये क्या करते हैं, ये स्टॉक्स को स्कोर देते हैं। अब ये जो पर्टिकुलर आर्टिकल है इसके अंदर इसी इस तरीके के बारे में जानकारी दी गई है। हम लोग क्या करेंगे, इनके इस तरीके को सीखेंगे और उसके बाद लास्ट में जाकर उसको जो technical analysis का हमारा तरीका है उसके साथ क्रॉस वेरीफाई करेंगे, और तब आपको कुछ ऐसा पता चलेगा कि आपको मजा आएगा। ठीक है, सो ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहला जो कंपोनेंट है इनका, how the scores are calculated, ये है अर्निंग कंपोनेंट स्कोर। भाई हम सभी जानते हैं कि फंडामेंटल्स अगर आप किसी भी कंपनी के पढ़ रहे हैं तो उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो क्वार्टरली रिजल्ट्स में अर्निंग आती है, टॉप लाइन, मार्जिन्स और बॉटम लाइन। सो ये यहाँ क्या कंसीडर करते हैं इस पॉइंट में, earning component score of a stock is the simple average of earning surprises, कि जो अर्निंग्स हैं वो लास्ट चार क्वार्टर्स में कितनी अच्छी रही हैं, एस्टीमेट रिविजन्स कैसे रहे हैं इनके पिछले चार वीक्स में, measured over the last four weeks, and recommendation changes measured over the last hundred and twenty days of a stock, की जो अलग-अलग, अ, बहुत सारे स्टॉक ब्रोकर्स रहे हैं उन्होंने रिकमेंडेशंस में अपने क्या चेंज किए हैं। The higher the earning component score the better it is, यानी कि जितनी अच्छी अर्निंग होगी इनकी, जो लास्ट चार क्वार्टर्स की अर्निंग स्टॉक की जितनी अच्छी होगी उतना ही स्कोर बढ़िया होगा। तो सबसे पहली चीज जो ये कंसीडर करते हैं वो क्या होती है, स्टॉक का अर्निंग बढ़िया होना चाहिए। ठीक है, सेकंड है प्राइस मोमेंटम कंपोनेंट स्कोर। अब इसी में देखिए लर्निंग हम लोग के लिए छुपी होती है क्या, जब भी कभी भी आप शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेडिंग आइडियाज ढूंढते हैं तो आपको फंडामेंटल प्लस टेक्निकल्स करना चाहिए। देखिए यहां ये यही कर रहे हैं, फंडामेंटल्स ले रहे हैं, टेक्निकल्स ले रहे हैं, price momentum component score. So this score of a stock is weighted average of 70% weighted relative strength index of a stock measured using RSI of the stock versus the industry average over the past one month. तो पास्ट वन मंथ में इंडस्ट्री का एवरेज आरएसआई का क्या था और उसके कंपैरिजन में जो ये स्टॉक है इसका मोमेंटम कैसा था, ये इस चीज को कंपेयर करते हैं। The higher the price momentum component score the better it is. ठीक है, तो जितना अच्छा इंडस्ट्री के एवरेज में, इंडस्ट्री के कंपैरिजन में जो ये स्टॉक है इसका प्राइस मोमेंटम जितना बढ़िया हो उतना ही अच्छा। जैसे मान लीजिए कि हम लोग अगर ऑटो इंडेक्स की बात करें तो ऑटो इंडेक्स अगर पिछले एक महीने में मान लीजिए कि छह परसेंट बढ़ा है और अगर वो शेयर बारह परसेंट बढ़ा है तो, और एक दूसरा शेयर हो ऑटो का जो कि आठ परसेंट बढ़ाओ, तो कंपेरेटिवली जो बारह परसेंट बढ़ने वाला शेयर है वो बेहतर होगा और उसको इनके जो मैट्रिक्स है उसमें हायर स्कोर मिलेगा। Then fundamental component score, now यहां पे अर्निंग कंपोनेंट स्कोर था, यहाँ fundamental कंपोनेंट स्कोर है। Fundamental component score of a stock is the simple average of profitability of a company, यानी कि लॉन्ग टर्म के अंदर कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी कैसी है, जिसमें क्या-क्या चीजें शामिल होती हैं। रेवेन्यू ग्रोथ शामिल है, ग्रॉस मार्जिन शामिल है, रिटर्न ऑन इक्विटी शामिल है, नेट मार्जिन शामिल है। Debt level of a company भी शामिल है कि कंपनी के पास में कितना लोन है, इंटरेस्ट फंडिंग, इंटरेस्ट कवरेज की जो लोन है वो कंपनी के कैश रिजर्व से कितना कवर हो सकता है। Earning qualities of a company, earning की क्वालिटीज भी होती हैं। अच्छा, बिल्कुल क्वालिटीज हो सकती हैं। कई बार ऐसा होता है कि जो कंपनी को जो अर्निंग मिल रही है, जो पैसा मिल रहा है, वो अदर इनकम से मिलता है, अपने मेन बिजनेस से नहीं मिलता है, ठीक है। सो फंडामेंटल के ये सारे कंपोनेंट्स भी ये एक कंपनी को एनालाइज करते समय इन चीज़ों को शामिल रखते हैं। तो तीन चीज़ें हो गई, अर्निंग कंपोनेंट हो गया, प्राइस मोमेंटम हो गया, फंडामेंटल कंपोनेंट हो गया। और चौथा क्या है, रिस्क कंपोनेंट स्कोर। जो हम लोग चार्ट देखते हैं तो ये देखते हैं ना कि अगर कोई स्टॉक बहुत अनयूजुअल तरीके से भाग गया है, फिर उसका वैल्यूएशन भी अगर खराब हो गया तो हम लोग कहते हैं कि बहुत रिस्की है, इस वजह से इससे दूर रहो। तो ये रिस्क कंपोनेंट भी डालते हैं इसमें। क्या होता है वो? Risk component score of a stock is the simple average of magnitude of returns of a stock measured using daily return over the past 90 days, monthly return over the past 60 month. तो ये भी देखते हैं कि पास्ट 90 डेज में और पास्ट 60 मंथ में रिटर्न कैसा रहा है इस स्टॉक का, और उसके साथ साथ जो वॉलेटिलिटी है वो कैसी रही है। The higher the risk component score the better it, the better it is. तो स्टेबिलिटी चाहिए इनको रिस्क कंपोनेंट में। और जो पांचवा और जो लास्ट पॉइंट है वो है रिलेटिव वैल्यूएशन कंपोनेंट स्कोर, यानी कि जो स्टॉक है उसका वैल्यूएशन कैसा है। मान लीजिए कि अगर कोई स्टॉक बहुत औने पौने पी पर चल रहा है या प्राइस टू बुक पे चल रहा है तो ये उस स्टॉक को कंसीडर नहीं करेंगे। Relative valuation component score of a stock is weighted average of price to sales score of a stock. Price to sales, फिर 5 ईयर्स का ये एवरेज ले लेते हैं, अ, प्राइस टू सेल्स का, और उसके आधार पर अगर स्टॉक बहुत ज़्यादा महँगा होता है तो फिर ये उसको शामिल नहीं करते हैं। अब एक चीज़ समझिए, 4 स्टॉक्स में 42% का रिटर्न अगर इनको देना है तो उसके लिए ये कितनी चीज़ों को कंसीडर कर रहे हैं। Earning component score, price momentum component score, fundamental component score, risk component score और relative valuation component score. Now इतना सब करने के बाद जो थोड़ा सा उसका एक्सप्लेनेशन है वो क्या है, consistent score improvement over a 1 month period. तो जब ये किसी भी स्टॉक को कंसीडर करते हैं तो उसमें ये चीज़ देखते हैं कि इन सारे पैरामीटर्स पर वो स्टॉक कंसिस्टेंट परफॉर्म करना चाहिए। दूसरा, चार तरह, पांच तरह का इनका जो, अ, स्टेटमेंट था वो था, एक था स्ट्रॉन्ग बाय, एक है बाय, एक होल्ड, एक है रिड्यूस और उसके बाद है सेल। ये चीज़ आपको समझनी ज़रूरी है जो एक पर्टिकुलर पॉइंट है, ठीक है, जिसमें एक पॉइंट है दैट इज कॉल्ड रिड्यूस, ठीक, strong buy, buy, hold, reduce या कर्टेल और देन सेल। नाउ रिड्यूस क्या है, आप लोगों को याद होगा कि जब कोई स्टॉक आप पूछते हैं तो हम कई बार कहते हैं कि अगर 100 स्टॉक्स हैं तो इसमें से 30% रिमूव कर दो। ये जो रिड्यूस पर्टिकुलर पार्ट है ये वही है, जब आप शॉर्ट टर्म ट्रेड करते हैं या स्विंग ट्रेड करते हैं तब आपके पास में ये डिसिप्लिन होना चाहिए, आपको ये मालूम होना चाहिए कि आपको कब रिड्यूस करना है स्टॉक, ठीक है। जब लोगों को ये समझ नहीं आता है, इस कॉन्सेप्ट की जानकारी नहीं होती है, तब वो ये नहीं समझ पाते कि अभी अभी तो स्टॉक खरीदवा रहे थे, फिर 30% नीचे पे अब ये स्टॉक रिड्यूस क्यों करवा रहे हो? बिकॉज ट्रेडिंग का ये नियम है, अपने जो लॉसेज हैं उनको कर्टेल करना ये ज़रूरी है, ठीक। खैर ये थी छोटी सी इंफॉर्मेशन। अब इसके बाद क्या होता है, इन्होंने क्या कहा, what led to improvement in these stock scores. Anupam Rasayan के बारे में जो इंफॉर्मेशन है वो ये है कि the recent changes in the average score was primarily due to an improvement in risk and earning component score. अब ये मजेदार चीज़ है, ठीक है, इसको ध्यान से समझिएगा क्योंकि इसको अभी हम लोग चार्ट पे क्रॉस वेरीफाई करेंगे। हो सकता है सेशन थोड़ा सा लंबा हो पर आपको मजा आएगा। ऐसा क्या हुआ कि अनुपम रसायन में रिस्क और अर्निंग कंपोनेंट स्कोर इंप्रूव हो गया? रिस्क क्यों इंप्रूव हो गया? अगर स्टॉक बहुत तेजी से ऊपर भागेगा तो रिस्क इंप्रूव होगा या डिक्री-, या, अ, डिक्रीज होगा? अगर स्टॉक बहुत तेजी से ऊपर भागेगा तो रिस्क बढ़ेगा। दैट मीन्स कि अनुपम रसायन में अगर रिस्क इंप्रूव हुआ है तो इसका मतलब अनुपम रसायन को गिरना चाहिए, ठीक है। एजिस लॉजिस्टिक में क्या है, the recent changes in the average score was primarily due to an improvement in earning component score. तो जब ये आप इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स उठा के देखेंगे तो आपको वहां ही देखने को मिलेगा। सीलो वर्ल्ड में क्या है, the recent changes in the average score was a result of earning component score being drop due to lack of timely data. Balaji Amines में the recent changes in the average score was primarily due to an improvement in the earning and fundamental components score, ठीक। फिर उसके बाद में इसका जो लिंक है वो हम आपको दे देंगे, हालांकि प्राइम मेंबरशिप होगी आप तभी देख पाएंगे। खैर आप चाहें तो इस वीडियो को रोक कर इन कंपनियों के बारे में यहाँ भी पढ़ सकते हैं, इनमें एक एक पैराग्राफ इन कंपनियों के बारे में दिया हुआ है। अनुपम रसायन, एजिस लॉजिस्टिक, सीलो वर्ल्ड और बालाजी अमाइंस। अब एक मजेदार चीज़ है, इतनी सब जानकारी होने के बाद में अनुपम रसायन होल्ड है, एजिस लॉजिस्टिक बाई है, सीलो वर्ल्ड बाई है, बालाजी अमाइंस बाई है। हम ये पर्टिकुलर जो इनका रिकमेंडेशन है इसको आपको अभी चार्ट के ऊपर दिखाएंगे और आप देखिएगा कि ऐसा क्यों हो रहा है या इसका क्या एक पॉसिबल रीजन और हो सकता है। अनुपम रसायन के बारे में आपको याद है कि रिस्क इंप्रूव हो गया था, यानी कि अनुपम रसायन को ऊपरी स्तरों से थोड़ा सा गिरना चाहिए। और ये है अनुपम रसायन का चार्ट। कहाँ से गिर रहा है स्टॉक? तकरीबन 1200 से गिरता हुआ लगभग लगभग स्टॉक आधा होने वाला है, 736। मिलियन डॉलर क्वेश्चन ये है कि क्या ये स्टॉक अभी भी होल्ड करने लायक है या फिर आपको इस स्टॉक को रिड्यूस करना चाहिए। याद है ना ये वाला पार्ट, कहाँ गया वो रिड्यूस वाला पार्ट कहाँ गया? ये रिड्यूस करना चाहिए या इसको होल्ड करना चाहिए?
ठीक, सेकंड है एजिस लॉजिस्टिक। एजिस लॉजिस्टिक है बाय। नाउ ये एजिस लॉजिस्टिक का चार्ट है, जरा चार्ट पैटर्न को ध्यान से देखिए। अनयूजुअल रनअप, उसके बाद गिरावट और एक बेस बन रहा है। नाउ technical analysis कहती है कि जब तक मेजर रेसिस्टेंस जोन ब्रेक नहीं करता है तब तक आप बाई नहीं करते उसको। जब मेजर रेसिस्टेंस जोन ब्रेक करेगा, अभी गिरावट कंप्लीट हुई है या नहीं हमको नहीं पता, जब मेजर रेसिस्टेंस जोन जो कि 800 का है जब ये ब्रेक करेगा तब ये बाई बनेगा, अभी इन लेवल्स पर नहीं। और यहाँ पर जो हम लोग का नॉलेज है technical analysis का और जो इनका है वो बिल्कुल अलग-अलग बैठ रहा है। तीसरा सीलो बाय है, सीलो एक कंसोलिडेशन जोन में है 918 से लेकर 871 के बीच में। क्या इस कंसोलिडेशन जोन में ये स्टॉक बाय होगा? हमारे लिए नहीं। और last Balaji Amines strong buy है, आखिर ऐसा क्यों? अपसाइड पोटेंशियल सिर्फ 17% है पर यह स्ट्रांग बाय है। क्वेश्चन ऐसा क्यों? जरा बालाजी अमाइंस को देखिए क्या हो रहा है। ये डाउन ट्रेंड के बाद एक कंसोलिडेशन जोन है जिसके अंदर वॉल्यूम आ रहा है और ये वॉल्यूम जो आ रहा है वो क्या दर्शा रहा है कि यहां पर एक्यूमुलेशन हो रहा है। याद है ना, राउंडिंग बॉटम पैटर्न की फॉर्मेशन है, उसकी शुरुआत है। बालाजी अमाइंस के बारे में जो ये कह रहे हैं वो चीज़ सही है, पर अर्ली बर्ड हो जाएगा अगर हम यहां बाय करते हैं। इसको कहां बाय करना चाहिए कायदे से? 2488 के पार, जो ये रेसिस्टेंस जोन है ना, इसके पार जब ये बाय होगा तो कम टाइम के अंदर तेजी से रिटर्न देगा। इस समय बाय करना जल्दबाजी होगी बालाजी अमाइंस में। अब जरा एक चीज़ देखिए आप, ये जो इतनी स्टडी हमने आपके साथ में शेयर करी, आप सोचिए कि 40% या 48% का रिटर्न लेने के लिए इन्होंने कितनी स्टडी करी है। ठीक, उसके बाद ये चार स्टॉक्स निकाल कर आते हैं और उसके बाद में ये डिस्कस करते हैं। अगर आप में से किसी को भी ये लगता है कि बहुत ज़्यादा पैसे देकर कोई एक प्रॉफिटेबल PAID Strategy आपको ऐसी मिलेगी जो ऑलवेज प्रॉफिटेबल होगी, या सिर्फ स्ट्रेटजी आप पाके मुनाफा कमा लेंगे, तो दोबारा सोचने की ज़रूरत है। आपको पेड, अ, मेंबरशिप्स या फिर पेड जो आर्टिकल्स होते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि उनके अंदर आपको हर बार क्वालिटी मिलेगी। क्वालिटी के लिए कॉन्टीन्यूअसली पढ़ाई करते रहनी पड़ेगी और उसको लगातार एनालाइज करते रहना पड़ेगा, अपने नॉलेज को हर बार टेस्ट करते रहना पड़ेगा। कई बार ऐसा होता है कि जो महंगे सेमिनार्स होते हैं, लोगों को लगता है कि उनमें बहुत सारा नॉलेज दिया जा रहा है, पर यह ज़रूरी नहीं है। ये पर्टिकुलर जो आर्टिकल था, इस पूरे आर्टिकल को पढ़ने के बाद थोड़ा सा नॉलेज हमारे पास में आया, पर अगर हमसे पूछा जाए कि इन चारों स्टॉक्स में से कोई एक स्टॉक जो बाई करने वाला हो, तो हमारे लिए सिर्फ बालाजी अमाइंस होगा और कोई नहीं, और वो भी इन लेवल्स पर नहीं, जब तक वो 2500 का लेवल ब्रेक नहीं करेगा तब तक नहीं। इसलिए अगर आज से पहले आपको ये लगता हो कि PAID स्ट्रेटजीज लेने से आप बड़ा प्रॉफिट कमा के और घर ले जा सकते हैं, तो इस तरह के जो पेड आर्टिकल्स हैं ना, इनको पढ़ना शुरू कीजिए। जो ये वेबसाइट्स होती हैं, अ, स्क्रीनर्स है, ई टी है, मनी कंट्रोल है, इनके पेड सब्सक्रिप्शन लीजिए और उसके बाद उसमें जो आर्टिकल्स होते हैं उनको थोड़ा अंदर तक जाकर पढ़ना शुरू कीजिए, आपको बिल्कुल नई दुनिया मिलेगी, अ, इन्वेस्टमेंट के बारे में और उसके नॉलेज के बारे में। आई होप कि, अ, चीज़ें उतनी सिंपल रही हों जितनी हमने रखने की कोशिश की है। थोड़ा सा टेक्निकल हो गया ये, नो डाउट, पर, अ, लर्निंग से रिलेटेड था, इसलिए हमको लगा कि आपके साथ में शेयर करना चाहिए। आर्टिकल पढ़ते समय हमको लगा था, कुछ और आर्टिकल्स भी पड़े हुए हैं, आपको एक ग्लास दिखा देते हैं, ठीक है। ज़्यादातर पेड आर्टिकल्स ही हैं, देखते हैं कि इनमें से कितने आर्टिकल्स काम के होंगे। जैसे कि डिविज लैब और एल टी आई है, ये nifty से बाहर निकल गए हैं, ठीक है। एक टूरिज्म सेक्टर के ऊपर एक आर्टिकल है, थोड़ा सा अच्छा है, देखते हैं ज़रा कि इसमें कुछ मिलता है हम लोग को तो नहीं, ठीक है। ये छः स्टॉक्स के बारे में डिस्कशन है, ठीक है। और, अ, फॉरेन फंड, अ, चाइना जाएगा क्या? बिकॉज चाइना आज की डेट में, अ, जो इन्फॉर्मेशन थी उसमें था कि, अ, अपने लोएस्ट लेवल पर है, शायद पिछले पाँच सालों का जो लोएस्ट लेवल है चाइना में, अ, वो है, तो शायद वहाँ पर वैल्यू उनको थोड़ा सा ज़्यादा अच्छी मिल रही है। तो एक आर्टिकल है कि शायद पैसा वहाँ से वहाँ जाने लगे, ठीक है, देखते हैं क्या होता है। और पोस्ट इलेक्शन परफॉर्मर एक ये आर्टिकल है, अगर कुछ मिलेगा अच्छा तो फिर आपके साथ में शेयर कर लेंगे, ठीक है ना। बाकी, अ, कैसा लगा जो वीडियो था और ये नॉलेज, अ, प्लीज़ एक बार, अ, कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट ज़रूर दीजिएगा। और आप में से अगर किसी ने कोई पेड सेमिनार लिया हुआ है तो उसकी इन्फॉर्मेशन ज़रूर डाल दीजिएगा, ठीक है। और कितना प्रॉफिटेबल था आपका जो पेड सेमिनार था वो, और उसकी कॉस्ट कितनी थी, ठीक है। कुछ और अच्छा मिलेगा, कुछ और अच्छी कंपनियां मिलेंगी तो आपके साथ में शेयर करेंगे। अ, एक वीडियो अभी लेटेस्ट डाला था हम लोगों ने, उसको ज़रूर देख लीजिएगा। अ, ये रिलेटेड है, एक पर्टिकुलर स्टॉक है रामा विजन, उससे रिलेटेड। छोटी कंपनी है, अ, माइक्रो कैप, हंड्रेड करोड़ का मार्केट कैप है, अ, बट बढ़िया है, बिजनेस अच्छा है, पढ़ने लायक है, ठीक है। और इस मार्केट में इमीडिएटली कोई भी मुनाफा या बड़े मुनाफे की एक्सपेक्टेशन मत रखिएगा। अभी का मार्केट इस समय one of the toughest market है, जो हमारे अपने एक्सपीरियंस में रहा है उनमें one of the toughest market है, ठीक है। सो मिलते हैं अगले सेशन में। अपने फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा, और लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, और ट्विटर पर अगर फॉलो नहीं किया है तो ट्विटर पर share academy के नाम से हम लोग अवेलेबल हैं, फॉलो कर सकते हैं आप। Okay, thank you very much, have a nice day, good night, bye bye.